नमश्कार मित्रो हर हर महादेव स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में तो तुला राशी वालो आपके घर में ही पल रहा है आपका सबसे जहरीला दुश्मन पिछले साथ सालों से आपको डस रहा है और आप सफल नहीं हो पा रहे बरबादी की और अग्रसर हो रहे हैं आपके पर्स में पैसा नहीं टिकता जीवन में दरिदरता जहा रही है योजना रंग नहीं दिखा रही है वो तरह तरह से मुसिबत ने आपको घेरा है तो कारण कोई और नहीं बलकि सिर्फ एक चेहरा है आखिर उसका नाम क्या है आखिर उसे कैसे पहचानना है आज की वीडियो में तो कुछ भी हो जाए लिकिन नाम बता कर रहेंगे उसका पर्दा फाश करके रहेंगे और आपका बहुत बड़ा वहम दूर करने वाले हैं वीडियो बिलकुल अंत तक देखिएगा सबसे पहले महाकाल के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक करके कॉमेंट बॉक्स में तीन बार हर हर महादेव अगर लिखेंगे तो उन्हें आज के आज कोई बड़ी खुश खबरी प्राप्त होगी दोस्तो इस जिन्दगी में कुछ बड़ा करने के लिए सौ साल जीने की जरुरत नहीं हैं जितना आप जीए हैं उसी में कुछ ऐसा काम गर दो कि ये दुनिया आपको सौ सालों तक याद रखें आज का जो जमाना है यहाँ पर तो थोड़ा भी आप सफलता पा लेंगे तो लोगों की नजरों में यूही आ जाएंगे मान लीजे आपने घर बना लिया मान लीजे आपने बहुत अच्छे से शादी कर ली मान लीजे आप एक बहुत अच्छी गाड़ी लेकर आ गए तो आसपास वाले तो यूही जनले लगेंगे दुनिया वाले तो यूही जनले लगेंगे कि आखिर इसे इतना पैसा कहा से मिल रहा है लेकिन दोस्तो हम दुनिया वालों से मतलब कहा रखते हैं हमें तो सरवदा सफलता के शिखर पर पहुशना है लेकिन इस शिखर पर पहुशने से रोकने में किसका हाथ हो सकता है कोई और नहीं बलकि किसी अपने का क्योंकि दुनिया वाले कुछ भी बोले हमें फर्क नहीं पड़ता लेकिन जब अपनों में ही गद्दार आ जाए जब परिवार में ही जहरिला कोई दुश्मन आ जाए तो मुसीबते दुगनी हो जाती है ऐसा ही खत्रा आपको परिवार के किसी सदस्य से बन रहा है आखिर उसका नाम क्या है? आखिर उसने आपको किस तरह से हानी पहुचाई है? वीडियो में देंगे पूरी जानकारी बिलकुल अंतर तक देखेंगे तो नाम भी पता चलेगा कारण भी पता चलेगा और निवारण भी पता चलेगा दोस्तों जिन्देगी की आपकी हकीकत सिर्फ इतनी सी है कि आपने जो किया सभी को बता कर किया आपने जो किया सभी की सहमती के साथ किया आपने जो किया खुले दिल के साथ किया जिसको सपोर्ट करना था उसको सपोर्ट किया जिसको आगे बढ़ने में मदद करने थी उसको मदद करी लेकिन सवाल ये उटता है कि जिन लोगों को आप सब कुछ बता रहे हैं क्या वो सच में आपके हितेशी है क्या सच में वो आपके शुपचिन तक है संभावना न के बराबर लग रही है क्योंकि दोस्तों चाहे कितना भी प्री से प्री इंसान क्यों न हो लेकिन जब आप उससे आगे निकलेंगे तो उसके मन में एक इर्शिया भाव अवश्य आएगा क्योंकि ये मानों की फित्रत है ये सभी में आ सकता है चाहिए आप ही क्यों न हो तो ऐसे में हमारे आसपास कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके अंदर कपड बहुत ज़्यादा भरा होता है कपड क्या होता है कपड ये होता है दोस्तों कि दूसरों का सोचने से पहले बहुत ज़्यादा अपना सोचना देखे अपना सोचना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन ऐसा अपना सोचना जिस वज़े से सामने वाले का नुकसान हो जाए इसे कपट कहते हैं अब आपके घर परिवार में ही रिष्टदारी में ही कुछ ऐसे लोग है जो हमेशा आपसे जलते हैं वो सामने दिखावा करते हैं कि वो आपसे खुश है लेकिन जब भी आप सफल होंगे आप उनका चेहरा नोटिस करिएगा उनके चेहरे के हाव भाव ही बदल जाते हैं उनके बात करने का तौर तरीका ही बदल जाता है आप महसूस करते हैं कि इस इंसान का मूफ उला हुआ है आप महसूस करते हैं कि इस इंसान रूठा हुआ है आखिर क्या कारण हो सकता है हमने तो उनके कुछ गलत बोला नहीं और कही से भी हमने उनका अपमान किया नहीं तो कुल मिलाकर यही कारण है कि वो हमारी सफलता से जल रहे हैं और कई ऐसे लोग मिल जाएंगी दोस्तों आपको इस जमाने में जो आपकी सफलता बरदाश्ट नहीं कर सकते उन्हें आपकी सफलता रास नहीं आती कारण क्या होता है? कारण सिर्फ ये होता है कि ये मुझे से आगे कैसे निकल गया या ये मेरे पुत्र या पुत्री से आगे कैसे निकल गया लोगों ने हमारी सफलता देखी हमारी विजय देखी लेकिन हमारे पैरों के च्छाले नहीं देखे आखिरवे कौन लोग है उसका नाम क्या है आगे वीडियो में बताने वाले हैं आपको महत्वपूर्ण साउधानिया देने वाले हैं और अंत में दो उपाय तो बताएंगे ही बताएंगे ये दो उपाय अगर आप कर लेंगे तो सारे रोग, सारे दोश, समस्त शत्रों का नाश होगा साउधानियों के तोर पर आपको एक बात का ध्यार रखना है कि अपनी योजनाओं को अभी से किसी को नहीं बताना है पहले गुप्त तरीके से अपनी योजनाओं पर काम करना है, सफल हो जाएंगे तो लोगों को यूँ ही पता चल जाएगा आपके जो आदत है कि आप गाउ बसने से पहले ही डिंडो रापीट देते हैं तो वो गलत हो जाता है वहाँ पर एक तो आपको लोगों की बूरी हाय का सामना करना परता है नजर दोश का सामना करना परता है और आपके काम बिगड़ जाते हैं चाहे घर का कोई अपने से अपना इंसान क्यों न हो कोशिश यही करनी है कि आप अपने काम गुप्त तरीके से करे और गुप्त तरीके से ही योजनाव को अंजाम दे कहते हैं बड़ों की सला लेना बहुत जुरूरी होता है तो आपके घर के बड़े जो मुख्या है उनसे आप बाचित कर सकते हैं और उनसे भी गोहद खूफ या तरीके से करिएगा ताकि अन्नि सदस्यों को पता न चले जितने भी विध्यारती है उनके लिए समय बहुत अच्छा है अगस्त का ये महिना आपको शुब संदेश देने वाला है शुब परिवर्तन आपके जीवन में लाने वाला है लेकिन एक बात का अब ध्यान रखें ऐसे मित्रों का संग न करें जो आपको उपर ले जाने की बजाए और ज़्यादा नीचे लेकर आ जाए देखिए कहते हैं संगती का हमारे भविश्यों को बनाने में बहुत बड़ा हाथ होता है अगर इंसान की संगती अच्छी होगी तो वो बहुत जादा सफल होगा वो काटे भरे रास्तों में भी फूल खिला देगा लेकिन अगर इंसान की संगती बुरी होगी तो अच्छे बले फूल के रास्तों पर जा रहा होगा तो बीच में काटे उगा देगा तो कुल मिलाकर संगती अच्छी होनी चाहिए आपके मित्र आपको आगे बढ़ाने के लिए अप्रिशेट करे न कि ऐसे दोस्त पाले आप जो जहरीले दुश्मन हो कई दोस्त ऐसे होते हैं जो समझ जाते हैं कि ये बहुत कुछ कर सकता है जो समझ जाते हैं ये पड़ेगा लिखेगा तो हमसे आगे निकल जाएगा तो आपको धुम्रपान में बिजी करवा देते हैं गलत वियसन में लगा देते हैं गलत आदतों का शिकार बनवा देते हैं जवाने का दोज जोश होता है तो आप भी समझ नहीं पाते हैं लेकिन हम आपको सही सला दे रहे हैं ऐसे मित्रों से दूर रहिएगा ऐसी परिस्तितियों से दूर रहिएगा नोकरी पेशा लोगों के जीवन में एक अच्छा उच्छा लाने वाला है चाहे आप प्राइवेट जोब करते हैं चाहे आप सरकारी जोब करते हैं रिश्वत खोरी से दूर रहिएगा भगवान ने आपको यूही बहुत कुछ सोपा है उसकी जिम्मेदारी समझिये और बेमानी के रास्ते से दूर रहिए क्योंकि दोस्तो कोई एक ऐसा व्यक्ती हो सकता है आपके कर्म छेतर पर जो आपकी बहुत बड़ी जुगली डिपार्टमेंट को कर सकता है और आपने इसी ऐसे अन्य व्यक्ती के सामने यह काम कर दिया तो फिर नौकरी तो जाएगी ही जाएगी समाज में जो इजद बनाई थी वो भी उचल जाएगी कहते हैं इंसान को अपनी छवी बनाने में अपनी इजद बनाने में सालों गुजर जाते हैं लेकिन एक जटका एक पल ही काफी होता है उस इजद को गवाने में और आपको वो गलती नहीं करनी है आपका भ्यापार बहुत अच्छा है आपका स्वास्ति बहुत अच्छा है लेकिन दोस्तो ससुराल पक्ष से कोई भी गलत जवाब आता है तो उसकी तीखी प्रतिक्रिया मत दीजेगा अपने व्यवहार को सरल विनम्र मनाईएगा रिष्टे सुधना शुरू हो जाएंगे आईए दो उपायों के बारे में चर्चा कर लेते हैं ये दोनों ही उपाय आपके काम बहुत ज़्यादा आने वाले हैं और आपका काम बनाने वाले हैं जिसमें की सबसे पहला उपाय दोस्तों हम आपको बताने जा रहे हैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको बस एक पीपल का पत्ता लेना है उस पीपल के पत्तें पर अच्छे से धोलीजे उसको उसके बाद आपको उस पर हल्दिया चंदन से हीम लिखना है हीम लिखने के बाद उस पर थोड़ा सा गुर्चने का प्रसाद रखना है और ऐसा का ऐसा ये पत्ता हनुमान जी महराज को अर्पित कर देना है अब आप वहाँ बेट कर सरसो के तिल का दीपक जला कर हनुमान चालेसा का पार्ट करिए बाबा से परातना करिए बाला जी आपके समस्त रोग दो शत्रों का विनाश करेंगे एक दूसरा उपाय और भी कर सकते हैं अगर आपको तत्काल परेडाम चाहिए पाच आटे के दीपक आपको त्यार करने हैं उसके अंदर चमिली का तेल डालना है दीपक के अंदर चमिली का तेल डालना है इतना ध्याद रखें और पाच आटे के दीपक हनुमान ची महाराज के आगे एक के बाद एक लगा दीजे सिरीज में और वहाँ बेट करके तो तुला राशी वालो आज की वीडियो में कुछ ऐसे लोगों की बात करी जो आपके घर में ही रहते और आपको ही डस्ते हैं वीडियो में कोई भी बात दिल से पसंद आ गई है तो लाइक करने में कंजूसी कैसी कॉमेंट बॉक्स में हर हर महादेव सच्चे वक्त ही लिखेंगे और चैनल को भी सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को भी तो प्रेस कर लेंगे बहुत बहुत धन्यवाद